तो आज हम बताने जा रहे हैं कहानी Mahinder Amarnath की। तो शुरू करते हैं। Mahinder Amarnath का जन्म 24 सितंबर 1950 को पटियाला में लाला अमरनाथ और कैलाश कुमारी के दूसरे सबसे बड़े बेटे के रूप में हुआ था। उनके बड़े भाई सुरिंदर एक पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं, जबकि उनके छोटे भाई राजिंदर एक पूर्व प्रथम श्रेणी क्रिकेटर हैं। उनकी दो बहनें भी हैं, कमला और डॉली। मोहिंदर ने दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चेन्नई में एक तेज गेंदबाज ऑलराउंडर के रूप में पदार्पण किया। अपने चरम पर वह एक शीर्ष क्रम के बल्लेबाज थे जो मुख्य रूप से भारत के लिए नंबर तीन पर खेलते थे। वह गेंद के साथ भी बहुत कुशल थे, बहुत ही कुशलता और नियंत्रण के साथ स्विंगर और कटर गेंदबाजी करते थे। उनका एक अनूठा रनअप था, जहां वह गेंदबाजी क्रीज पर पहुंचते ही धीमा हो जाते थे। उनके सुस्त दिखने वाले व्यवहार के पीछे इस्पात की नसें थी। Mahinder Amarnath ने उनहत्तर टेस्ट मैच खेले और बयालीस दशमलव पाँच शून्य की बल्लेबाजी औसत से चार हज़ार तीन सौ अठहत्तर रन बनाए, जिसमें ग्यारह शतक और चौबीस अर्धशतक शामिल हैं, और पचपन दशमलव छह आठ की गेंदबाजी औसत से बत्तीस विकेट लिए। पचासी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में उन्होंने तीस दशमलव पाँच तीन की औसत से एक हज़ार नौ सौ चौबीस रन बनाए और एक सौ दो रन बनाए। उन्होंने बयालीस दशमलव आठ चार की औसत से छियालीस विकेट लिए। पाकिस्तान के तेज गेंदबाज इमरान खान और वेस्टइंडीज के मैल्कम मार्शल ने उनकी बल्लेबाजी, साहस और दर्द को सहने और उस पर काबू पाने की क्षमता की प्रशंसा की है। एक हज़ार नौ सौ बयासी से तिरासी में मोहिंदर ने पाकिस्तान और वेस्टइंडीज के खिलाफ 11 टेस्ट मैच खेले और दो सीरीज में एक हज़ार से अधिक रन बनाए। अपनी पुस्तक आइडल्स में भारतीय दिग्गज और हमवतन सुनील गावस्कर ने Mahinder Amarnath को दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज बताया है। मोहिंदर ने अपना पहला टेस्ट शतक पर्थ में वाका, दुनिया का सबसे तेज और उछाल वाला विकेट, पर जेफ थॉम्पसन के खिलाफ बल्लेबाजी करते हुए बनाया था। उन्होंने इस टेस्ट शतक के बाद शीर्ष श्रेणी की तेज गेंदबाजी के खिलाफ 10 और शतक बनाए। इमरान खान मोहिंदर को इतना मानते थे कि अपनी किताब ऑल राउंड व्यू में उन्होंने कहा कि एक हज़ार नौ सौ बयासी से तिरासी के सीजन में मोहिंदर दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज थे। इमरान ने आगे कहा कि मोहिंदर को उन्नीस सौ उनहत्तर में अपने डेब्यू से लेकर रिटायर होने तक भारत के लिए लगातार खेलना चाहिए था।
उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी पहली सीरीज के बाद उन्हें टीम में जगह बनाने के लिए 1975 तक इंतजार करना पड़ा। इस सीरीज में इमरान खान ने अपने बेहतरीन खेल का प्रदर्शन किया, जिसमें चतुर सरफराज नवाज का भी साथ था। मैच दर मैच भारत पाकिस्तान की तेज रफ्तार के सामने टूटता गया और दूसरा, तीसरा और चौथा टेस्ट तीन शून्य से हार गया। सीरीज में 40 विकेट लेने वाले इमरान खान को Mahinder Amarnath के साथ संयुक्त रूप से मैन ऑफ द सीरीज का पुरस्कार दिया गया। भारत के लिए विनाशकारी सीरीज ने मास्टर बल्लेबाज गुंडप्पा विश्वनाथ के करियर को खत्म कर दिया। Mahinder Amarnath पूरी सीरीज में भारतीय बल्लेबाजी लाइनअप के लिए एकमात्र बचाव थे। एक अलग बात, सुनील गावस्कर ने सीरीज की एक पारी में अपना बल्ला आगे बढ़ाया। सुनील गावस्कर ने 434 रन बनाए। Mahinder Amarnath उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट विश्व कप में अपने प्रदर्शन के लिए जाने जाते हैं। उन्हें फाइनल और सेमीफाइनल में मैन ऑफ द मैच से सम्मानित किया गया, जिसमें उन्होंने भारत को अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय खिताब और पहला विश्व कप जीतने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में उनकी सटीक सीम गेंदबाजी ने उन्हें डेविड गॉवर और माइक गैटिंग के शीर्ष क्रम के विकेट दिलाए। उन्होंने अपने 12 ओवरों में केवल 27 रन दिए, जो कि 2.25 प्रति ओवर की औसत से था, जो सभी भारतीय गेंदबाजों में सबसे कम था। बल्लेबाजी करने के लिए वापस आकर उन्होंने भारत को एक ठोस आधार देने के लिए 46 रन बनाए। उन्हें मैन ऑफ द मैच चुना गया। फाइनल में भारत ने वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले बल्लेबाजी की, जिसमें यकीनन Malcolm Marshall, Michael Holding, Andy Roberts और जोएल गार्नर सहित दुनिया का सबसे अच्छा गेंदबाजी आक्रमण था। भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा और पूरी टीम चौवन दशमलव चार ओवर में एक सौ तिरासी रन के मामूली स्कोर पर आउट हो गई, जो निर्धारित 60 ओवरों से काफी कम था। वेस्टइंडीज की तेज गेंदबाजी के खिलाफ अमरनाथ की शांत और संयमित बल्लेबाजी ने भारतीय पारी को कुछ हद तक स्थिरता प्रदान की। उन्होंने सबसे लंबे समय तक 80 गेंद क्रीज पर कब्जा किया और 26 रन बनाए। हालाँकि आम तौर पर सीमित ओवरों के मैचों में क्रीज पर लंबे समय तक रहना जरूरी नहीं है। यह देखते हुए कि भारत पूरे 60 ओवर नहीं खेल पाया, अमरनाथ की पारी ने दूसरे छोर पर बल्लेबाजों को रन बनाने का मौका दिया। कृष्णमाचारी श्रीकांत ने 38 रन बनाकर शीर्ष स्कोरर रहे। उनके बाद संदीप पाटिल 27 रन रहे। खराब बल्लेबाजी प्रदर्शन के बाद भारत की संभावनाएँ लगभग न के बराबर मानी जा रही थी।
हालाँकि, भारतीय गेंदबाजी ने मौसम और पिच की स्थिति का फायदा उठाया, जो स्विंग गेंदबाजी के लिए पूरी तरह से अनुकूल थी और वेस्टइंडीज को सिर्फ 140 रन पर आउट कर दिया। इस प्रकार फाइनल 43 रनों से जीत लिया। अमरनाथ और मदन लाल तीन से तीन विकेट लेकर संयुक्त रूप से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज रहे। सेमीफाइनल की तरह अमरनाथ एक बार फिर सबसे किफ़ायती गेंदबाज रहे। उन्होंने अपने सात ओवरों में एक दशमलव सात एक प्रति ओवर की औसत से केवल बारह रन दिए। फिर से सेमीफाइनल की तरह अमरनाथ को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया। अमरनाथ को मैच जीतने वाला विकेट हासिल करने का गौरव भी प्राप्त हुआ। टीम के उपकप्तान के रूप में उन्होंने अपने कप्तान और दोस्त, भारतीय क्रिकेट के दिग्गज कपिल देव के साथ एक प्रसिद्ध तस्वीर में विश्व कप को ऊपर उठाया। एक हज़ार नौ सौ बयासी से तिरासी की अवधि को छोड़कर मोहिंदर कभी भी भारतीय टेस्ट टीम में स्थिर स्थान नहीं बना पाए और अक्सर बाहर हो जाते थे। मोहिंदर को भारतीय क्रिकेट के कमबैक मैन के रूप में जाना जाता है। शीर्ष पर अपने दो दशकों के दौरान उन्हें कई मौकों पर भारतीय टीम से बाहर किया गया और हर बार उन्होंने शानदार प्रदर्शन के साथ वापसी की। बेहतरीन घरेलू क्रिकेट खेला और राष्ट्रीय चयनकर्ताओं के लिए उन्हें नज़रअंदाज करना मुश्किल बना दिया। वह अपनी बल्लेबाजी तकनीक, स्वभाव और कौशल के लिए जाने जाते थे। उन्होंने यहाँ तक कि साइड बल्लेबाजी रुख के साथ भी प्रयोग किया, जहाँ एक पैर को क्रीज के कोण पर रखा जाता था, जिससे शरीर अधिक खुला रहता था और गेंदबाज को बेहतर दृश्य मिलता था। इमरान खान मोहिंदर को इतना मानते थे कि अपनी किताब ऑल राउंड व्यू में उन्होंने कहा कि एक हज़ार नौ सौ बयासी से तिरासी के सीजन में मोहिंदर दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज थे। इमरान ने आगे कहा कि मोहिंदर को उन्नीस सौ उनहत्तर में अपने डेब्यू से लेकर रिटायर होने तक भारत के लिए लगातार खेलना चाहिए था। उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी पहली सीरीज के बाद उन्हें टीम में जगह बनाने के लिए 1975 तक इंतजार करना पड़ा। इस सीरीज में इमरान खान ने अपने बेहतरीन खेल का प्रदर्शन किया, जिसमें चतुर सरफराज नवाज का भी साथ था। मैच दर मैच भारत पाकिस्तान की तेज रफ्तार के सामने टूटता गया और दूसरा, तीसरा और चौथा टेस्ट तीन से शून्य से हार गया। सीरीज में 40 विकेट लेने वाले इमरान खान को Mahinder Amarnath के साथ संयुक्त रूप से मैन ऑफ द सीरीज का पुरस्कार दिया गया।
भारत के लिए विनाशकारी सीरीज ने मास्टर बल्लेबाज गुंडप्पा विश्वनाथ के करियर को खत्म कर दिया। Mahinder Amarnath पूरी सीरीज में भारतीय बल्लेबाजी लाइनअप के लिए एकमात्र बचाव थे। एक अलग बात, सुनील गावस्कर ने सीरीज की एक पारी में अपना बल्ला आगे बढ़ाया। सुनील गावस्कर ने 434 रन बनाए। Mahinder Amarnath उन्नीस सौ तिरासी क्रिकेट विश्व कप में अपने प्रदर्शन के लिए जाने जाते हैं। उन्हें फाइनल और सेमीफाइनल में मैन ऑफ द मैच से सम्मानित किया गया, जिसमें उन्होंने भारत को अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय खिताब और पहला विश्व कप जीतने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में उनकी सटीक सीम गेंदबाजी ने उन्हें डेविड गॉवर और माइक गैटिंग के शीर्ष क्रम के विकेट दिलाए। उन्होंने अपने 12 ओवरों में केवल 27 रन दिए, जो कि 2.25 प्रति ओवर की औसत से था, जो सभी भारतीय गेंदबाजों में सबसे कम था। बल्लेबाजी करने के लिए वापस आकर उन्होंने भारत को एक ठोस आधार देने के लिए 46 रन बनाए। उन्हें मैन ऑफ द मैच चुना गया। फाइनल में भारत ने वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले बल्लेबाजी की, जिसमें यकीनन Malcolm Marshall, Michael Holding, Andy Roberts और जोएल गार्नर सहित दुनिया का सबसे अच्छा गेंदबाजी आक्रमण था। भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा और पूरी टीम चौवन दशमलव चार ओवर में एक सौ तिरासी रन के मामूली स्कोर पर आउट हो गई, जो निर्धारित 60 ओवरों से काफी कम था। वेस्टइंडीज की तेज गेंदबाजी के खिलाफ अमरनाथ की शांत और संयमित बल्लेबाजी ने भारतीय पारी को कुछ हद तक स्थिरता प्रदान की। उन्होंने सबसे लंबे समय तक 80 गेंद क्रीज पर कब्जा किया और 26 रन बनाए। हालाँकि आम तौर पर सीमित ओवरों के मैचों में क्रीज पर लंबे समय तक रहना जरूरी नहीं है। यह देखते हुए कि भारत पूरे 60 ओवर नहीं खेल पाया, अमरनाथ की पारी ने दूसरे छोर पर बल्लेबाजों को रन बनाने का मौका दिया। कृष्णमाचारी श्रीकांत ने 38 रन बनाकर शीर्ष स्कोरर रहे। उनके बाद संदीप पाटिल 27 रन रहे। खराब बल्लेबाजी प्रदर्शन के बाद भारत की संभावनाएँ लगभग न के बराबर मानी जा रही थी। हालाँकि भारतीय गेंदबाजी ने मौसम और पिच की स्थिति का फायदा उठाया, जो स्विंग गेंदबाजी के लिए पूरी तरह से अनुकूल थी और वेस्टइंडीज को सिर्फ 140 रन पर आउट कर दिया। इस प्रकार फाइनल 43 रनों से जीत लिया। अमरनाथ और मदन लाल तीन-तीन विकेट लेकर संयुक्त रूप से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज रहे।
सेमीफाइनल की तरह अमरनाथ एक बार फिर सबसे किफ़ायती गेंदबाज रहे। उन्होंने अपने सात ओवरों में एक दशमलव सात एक प्रति ओवर की औसत से केवल बारह रन दिए। फिर से सेमीफाइनल की तरह अमरनाथ को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया। एक अमरनाथ को मैच जीतने वाला विकेट लेने का गौरव भी मिला। टीम के उपकप्तान के रूप में उन्होंने अपने कप्तान और दोस्त, भारतीय क्रिकेट के दिग्गज कपिल देव के साथ एक प्रसिद्ध तस्वीर में विश्व कप को ऊपर उठाया। उन्नीस सौ बयासी तिरासी की अवधि को छोड़कर मोहिंदर कभी भी भारतीय टेस्ट टीम में स्थिर स्थान पर नहीं रहे और अक्सर उन्हें टीम से बाहर कर दिया जाता था। मोहिंदर को भारतीय क्रिकेट के कमबैक मैन के रूप में जाना जाता है। शीर्ष पर अपने दो दशकों के दौरान उन्हें कई मौकों पर भारतीय टीम से बाहर किया गया और हर बार उन्होंने शानदार प्रदर्शन के साथ वापसी की, बेहतरीन घरेलू क्रिकेट खेला और राष्ट्रीय चयनकर्ताओं के लिए उन्हें नज़रअंदाज करना मुश्किल बना दिया। वे अपनी बल्लेबाजी तकनीक, स्वभाव और कौशल के लिए जाने जाते थे। उन्होंने साइड बैटिंग स्टांस के साथ भी प्रयोग किया, जहां एक पैर क्रीज के कोण पर रखा जाता था, जिससे शरीर को गेंदबाज को बेहतर दृश्य के साथ अधिक खुला रुख मिलता था। अमरनाथ अपने व्यक्तित्व, साहस और दृढ़ संकल्प के लिए जाने जाते थे। वेस्टइंडीज के महान क्रिकेटर विवियन रिचर्ड्स ने उन्हें खेल खेलने वाले सबसे अच्छे लोगों में से एक कहा और पूर्व ऑस्ट्रेलियाई टेस्ट ओपनिंग बल्लेबाज डेविड बून ने कहा, स्वीकार करना उनके शब्दकोश में नहीं था। द एज में गिदोन हेग लिखते हैं, एक ऐसे युग में जब तेज गेंदबाजी और बाउंसर के इस्तेमाल पर कोई प्रतिबंध नहीं था। उन्होंने हुकिंग करना कभी नहीं छोड़ा, ऐसा करने के लिए कई प्रोत्साहनों के बावजूद। रिचर्ड हैडली की गेंद पर उनकी खोपड़ी में हेयरलाइन फ्रैक्चर हो गया। इमरान खान ने उन्हें बेहोश कर दिया। मैल्कम मार्शल ने उनके दांत तोड़ दिए और पर्थ में जेफ थॉम्पसन ने उनके जबड़े पर इतनी गहरी चोट मारी कि वे दोपहर के भोजन में केवल आइसक्रीम ही खा पाए। माइकल होल्डिंग ने कहा, जो चीज़ जिमी को दूसरों से अलग करती थी, वह थी दर्द को सहने की उनकी अद्भुत क्षमता। एक तेज गेंदबाज जानता है कि बल्लेबाज को कब दर्द हो रहा है। लेकिन जिमी खड़े होकर खेलना जारी रखते थे। उन्नीस सौ बयासी तिरासी में भारत के वेस्ट इंडीज दौरे के दौरान ब्रिजटाउन टेस्ट में सिर पर चोट लगने के बाद अमरनाथ को टांके लगवाने के लिए मैदान से बाहर जाना पड़ा।
खेल में वापस आने पर उनका सामना इतिहास के सबसे घातक तेज गेंदबाजों में से एक माइकल होल्डिंग से हुआ। यह तय था कि होल्डिंग बाउंसर फेंककर अमरनाथ को डराने की कोशिश करेंगे और उन्होंने ऐसा किया भी, जबकि अधिकांश लोगों को उम्मीद थी कि ऐसी स्थिति में बल्लेबाज समझदारी से काम लेगा और डग जाएगा। इसके बजाय अमरनाथ ने अपनी जगह पर खड़े होकर गेंद को बाउंड्री पर पहुंचा दिया। हालांकि Malcolm Marshall, Michael Holding, Winston Davis और वेन डैनियल की बेहतरीन गेंदबाजी के कारण वेस्टइंडीज ने उन्नीस सौ तिरासी चौरासी के भारत दौरे के दौरान अमरनाथ पर अपना सबसे घातक बदला लिया और उन्हें छह पारियों में केवल एक रन पर रोक दिया, जिसके दौरान होल्डिंग ने अमरनाथ को तीन बार डक पर आउट किया। अमरनाथ ने शून्य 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 एक शून्य शून्य के स्कोर बनाए और इसलिए उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप में अपने करियर की सर्वोच्च सफलता के कुछ ही महीनों बाद उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया। उन्होंने 1976 के दौरे में त्रिनिदाद के पोर्ट ऑफ स्पेन के क्वींस पार्क ओवल में प्रसिद्ध चेज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने दूसरी पारी में पचासी रन बनाए और भारत को ऐतिहासिक जीत की कगार पर पहुंचा दिया। अमरनाथ भारतीय क्रिकेट के राजनीतिक प्रतिष्ठान के साथ अपने संघर्षों के लिए जाने जाते थे। उन्होंने चयनकर्ताओं को जोकरों का झुंड कहा था। इसके कारण उन्हें अक्सर भारतीय टीम से भी बाहर होना पड़ा। मोहिंदर के कुछ अनोखे आउट होने के रिकॉर्ड हैं। वे एकमात्र भारतीय हैं जो गेंद को हैंडल करने के कारण आउट हुए हैं। उन्हें 9 फरवरी 1986 को आउट किया गया था, जिससे वे वनडे इंटरनेशनल में गेंद को हैंडल करने के कारण आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। वे वनडे इंटरनेशनल में फील्ड में बाधा डालने के कारण आउट होने वाले एकमात्र भारतीय भी हैं। उन्हें हिट विकेट भी आउट किया गया है। वे दुनिया के एकमात्र ऐसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं जिन्हें अपने करियर में गेंद को हैंडल करने और फील्ड में बाधा डालने के कारण आउट दिया गया। उन्होंने बल्लेबाजी करते समय अपनी पतलून की जेब में लाल रुमाल रखने के अनोखे अंधविश्वास को प्रदर्शित किया। Mahinder Amarnath ने 80 के दशक के अंत 90 के दशक की शुरुआत में एक लोकप्रिय साप्ताहिक क्रिकेट कोचिंग टीवी कार्यक्रम प्रस्तुत किया। इस कार्यक्रम का नाम क्रिकेट विद Mahinder Amarnath था। इसमें तकनीक प्रस्तुति और अतिथि वक्ताओं के साथ चर्चा शामिल थी, जो उस समय ज्यादातर भारतीय राष्ट्रीय टीम के सदस्य थे।
उस समय के युवाओं में इसकी अच्छी खासी लोकप्रियता थी, खासकर उन्नीस सौ सत्तासी में भारत में रिलायंस कप के आयोजन के बाद, जो क्रिकेट के दीवाने थे। यह कार्यक्रम राष्ट्रीय चैनल दूरदर्शन पर उपलब्ध था, जिससे क्रिकेट को आम लोगों तक पहुंचाया गया। इस कार्यक्रम का शीर्षक गीत खेल ही है हमारा जीवन बहुत ही आकर्षक था। कार्यक्रम के लिए अमरनाथ ने 15 वर्षीय युवा सचिन तेंदुलकर का साक्षात्कार लिया था। सचिन घरेलू लीग में शानदार खेल रहे थे और उनमें अपार संभावनाएं दिख रही थी। एक साल बाद उन्हें पाकिस्तान दौरे के लिए भारतीय टीम में शामिल किया गया। तो यह थी Mahinder Amarnath की जीवन की कहानी। ऐसी और कहानियों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।